नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर के दोस्तों परीक्षाओं के परिणामों को लेकर जो बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है उसके बारे में मैं आपको बता दूं। दोस्तों, पहला परीक्षा परिणाम है वो MGSU द्वारा जारी कर दिया गया है और फाइनल ईयर के अन्य रिजल्ट्स पर भी दोस्तों बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि कब तक आपके जो परीक्षा परिणाम है वो जारी हो सकते हैं। साथ ही साथ ही दोस्तों जो BA BSc BCom के जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के विद्यार्थी, MA MSc MCom के प्रीवियस के विद्यार्थी और अन्य कक्षाओं के फाइनल को छोड़ करके जो विद्यार्थी है उनके परिणाम पर भी बड़ी अपडेट है। पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज। सबसे पहले दोस्तों जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं रिजल्ट्स एग्जाम 2020 आ चुका है। पहले मैं आपको बता देता हूं कि दोस्तों कौन सा जो परिणाम है वो कल आया है। तो सबसे पहले दोस्तों जैसे ही आप रिजल्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा। इसमें सबसे पहले दोस्तों सेलेक्ट रिजल्ट टाइप में आपको मेन पर है वो क्लिक करना होगा। उसके बाद में सेलेक्ट यूजी पीजी और अदर में दोस्तों कल आया है वो एक प्रोफेशनल कोर्स का। दोस्तों यदि मैं आपकी बात करूं तो परीक्षा परिणाम आया है तो आपको प्रोफेशनल कोर्स पर है वो क्लिक करना है। उसके बाद में सेलेक्ट क्लास वो ईयर, ये देख सकते हैं दोस्तों बी पी ईयर सेकेंड ईयर का कल है वो रिजल्ट आ चुका है। इसके ऊपर आपको क्लिक करके प्रोसीड फॉर रिजल्ट जहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है वहाँ पर आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। और जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर अपने रोल नंबर लगाएंगे और नीचे जाएंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप अपना परीक्षा परिणाम है वो आसानी से देख सकते हैं। तो ये दोस्तों MGSU का जो परीक्षा परिणाम आने का सिलसिला है वो परीक्षा संपन्न होने के एक दिन बाद ही प्रारंभ हो चुका है। अब यदि हम बात करें दोस्तों अन्य कक्षाओं के परीक्षा परिणाम के बारे में तो कुलपति जी ने क्या कहा है और हमारी जो विश्वविद्यालय में बात हुई है उसके अनुसार दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। ये दोस्तों आप शेखावाटी भास्कर का फ्रंट पेज देख सकते हैं। इसमें 30 अक्टूबर 2020 की आपके सामने में है वो न्यूज़ दिखा देता हूं। दोस्तों ये आप देख सकते हैं बी पी एड पार्ट द्वितीय का रिजल्ट घोषित किया। ये देखिए दोस्तों महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी बीकानेर ने परीक्षा समाप्ति के दूसरे दिन रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। विश्वविद्यालय की परीक्षा 28 अक्टूबर को समाप्त हुई। 29 अक्टूबर को पहला रिजल्ट घोषित किया। कुलपति प्रोफेसर विनोद कुमार सिंह ने गुरुवार को बी पी एड पार्ट द्वितीय का ऑनलाइन रिजल्ट जारी कर दिया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जे एस खिच्चड़ साहब ने बताया है कि मार्च में स्थगित की गई परीक्षाएं 18 सितंबर 2020 को पुनः प्रारंभ करवाई गई थी, जो 28 अक्टूबर को संपन्न हुई है। उन्होंने आगे बताया है कि विश्वविद्यालय द्वारा समस्त कक्षाओं के रिजल्ट शीघ्र जारी करने की कार्य योजना बनाई जा चुकी है। यानी दोस्तों जो कुलपति साहब है और साथ ही साथ में परीक्षा नियंत्रक साहब है, दोनों ने यह बात की है कि जल्द से जल्द है वो सभी कक्षाओं के परीक्षा परिणाम जारी किए जाएंगे। अब यदि हम सबसे पहले दोस्तों बात करें BA BSc BCom final year के विद्यार्थियों के रिजल्ट को लेकर के। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, सबसे पहले जो रिजल्ट आने वाला है अब वो आने वाला है बीकॉम फाइनल ईयर का। और जैसा हमने दोस्तों विश्वविद्यालय से बात की है और परीक्षा नियंत्रक साहब ने हमें है वो आश्वासन दिया है या फिर संकेत दिया है, उसके अकॉर्डिंग आप मानकर चलिए दोस्तों बीकॉम फाइनल ईयर के जो परिणाम है वो आपके तीन से लेकर के पाँच नवंबर के बीच बीच में दोस्तों है वो जारी किए जा सकते हैं, क्योंकि बीकॉम के सभी दोस्तों कॉपियाँ चेक हो चुकी है, केवल जो ड्यू के पेपर बाकी थे उन्हीं की कॉपियाँ चेक होनी बाकी है और वो भी दोस्तों दो से तीन दिन में है। उसका कार्य संपन्न करके जल्द से जल्द दोस्तों परीक्षा परिणाम है वो जारी किया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों यदि हम बात करें तो बीएससी फाइनल ईयर का जो परीक्षा परिणाम है वो पाँच से लेकर के दोस्तों सात नवंबर के बीच बीच में है, विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया जा सकता है। और उसके बाद में आएगा दोस्तों बीए फाइनल ईयर का रिजल्ट, और वो दोस्तों सात से लेकर के दस नवंबर के बीच बीच में महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर द्वारा जारी किया जा सकता है। उसके बाद में M A M S C M com के फाइनल के रिजल्ट आएंगे, क्योंकि उनकी परीक्षाएं थोड़ी दोस्तों लेट से हुई है। अब यदि हम बात करें दोस्तों B A B S C B com M A M S C M com final को छोड़कर यदि अतिरिक्त कक्षाओं की यदि हम बात करते हैं, चाहे वो बी ए हो, B S C B com first year second year हो, M A M S C M com previous year हो, तो दोस्तों उनके भी परीक्षा परिणाम जल्द से जल्द विश्वविद्यालय ने जारी करने की बात की है। हालांकि दोस्तों विश्वविद्यालय को इसमें अधिक कठिनाई नहीं आनी चाहिए, क्योंकि उन्हें केवल एक सर्टिफिकेट ही अभी देना है। बाकी परीक्षा परिणाम जैसा विश्वविद्यालय की एकेडमिक काउंसिल की बैठक में तय हुआ था कि जो परीक्षा परिणाम यानी कि जो आपके अंक दिए जाने हैं वो आगामी कक्षाओं में जो अंक आएंगे उसके आधार पर दिए जाएंगे, इसलिए केवल आपको इस बार प्रमोट का सर्टिफिकेट ही दिया जाएगा। तो पंद्रह नवंबर तक दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग वह भी कार्य संपन्न कर लिया जाएगा। और यदि हम बात करें आपके बीएड फर्स्ट ईयर और फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की, तो फाइनल के जो रिजल्ट है दोस्तों वो अंकों सहित आपके है वो बीस से पच्चीस नवंबर के बीच बीच में आ जाएंगे। और बीएड फर्स्ट ईयर के वो दोस्तों आपके केवल सर्टिफिकेट देना है तो वो भी आपके पंद्रह नवंबर तक है वो दिया जा सकता है। MGSU से जुड़ी हुई कोई भी अपडेट कोई भी न्यूज़ आती है तो हमारे अपने चैनल Garima Bothara पर आपको सबसे पहले मिलेगी। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक Share जरूर करें। MGSU के रिगार्डिंग छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी अपडेट जानने के लिए Subscribe कर लें हमारे अपने चैनल को।